Hello everyone, I welcome to all of you to the another episode of doubt session and chit chat. Actually क्या हुआ कि मैंने जो अभी कल ही जो वीडियो मैंने अपलोड करी थी उसमें ना एक्चुअली एक डाउट रह गया था और इसलिए मैंने सोचा कि जल्दी से आज मैं आपको जो वो जो डाउट रह गया था उसको जरूर डिस्कस करूं, because doubt किसी की भी हो, हेल्प हमेशा सभी की होती है। तो जल्दी से हम वो जो डाउट है वो जरूर देख लेते हैं। सो डाउट में ये कहते हैं कि sir why can't we put the formula A is equal to change in velocity upon time and then calculate the force in the 10th and, and 13th question. Uh, if I do like that, my answer will be wrong. Sir, is there any rule that when we are calculating average force should be used, uh, in, uh, P by T? P मतलब यहाँ पे था आपका linear momentum and T आपका टाइम है। तो देखिए मैं आपको पहले इसके बारे में बता दूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो change in momentum, uh, divide by time है ना, एक्चुअली वहीं से ये जो फॉर्मूला है ये आपका जनरेट हुआ है। चाहे तो आप फॉर्मूला लगा सकते हो F is equal to change in momentum upon change in time, या आप लगा सकते हो F is equal to M into A, दोनों का मतलब एक ही होता है। अब ये चीज प्रूव करने के लिए मैं क्या करूंगा कि मैंने अपने जो क्वेश्चंस थे ना उसके अंदर मैंने इसका इस्तेमाल किया, बट मैं आज इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके उन दोनों को सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो चलिए जल्दी से हम देख लेते हैं। तो देखिए जहां तक इस न्यूमेरिकल के बारे में हम बात करें, देखिए आपने जो मुझे क्वेश्चन पूछा है वो बिल्कुल सही पूछा है कि एक्चुअली में ना जहां पे मैंने उसको सॉल्व किया है ना तो उसकी जो वैल्यू है वहां पे 0.125 न्यूटन मैंने डाली हुई है, बट इन एक्चुअल प्रैक्टिस जब हम उसको सॉल्व करते हैं ना तो उसका आंसर 125 न्यूटन आता है, ना कि 0.125 न्यूटन आता है। और वो इसलिए हो सका क्योंकि इस केस में जो बॉल है ना वो हमारी ग्राम में दी हुई है। उन्होंने जहां पे इसका आंसर लिखा ना तो मुझे नहीं लगता कि उन्होंने ग्राम को केजी में कन्वर्ट किया होगा। तो मैंने क्या किया है कि इसको ठीक करके ऑलरेडी मैंने वीडियो को रिप्लेस कर दिया है, आप वहां पे उस चीज को देख सकते हो। जहां तक बात रह जाती है आपकी, ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन था ये मैंने बिल्कुल एग्जैक्टली ठीक है, इसको मैं दोबारा आपके लिए करके दिखा देता हूं in the form of F is equal to M into A. देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहली बात यह है कि मेरे पास जो मास है ना वो यहाँ पे दिया हुआ है फोर्टी एट, अ, फोर एट्टी के जी का, ठीक है ना। तो जो स्पीड है वो आपको दी हुई है 54 kilometre per hour, 54 kilometre per hour. इसको मैं मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करूंगा तो ये आ जाएगा मेरे पास फाइव बाय एटीन। तो जैसे आप इसको देखोगे तो जब ये कटेगा तो यहाँ पे आ जाएगा, अ, that is 3, तो ये आ जाएगा आपका 15 मीटर पर सेकेंड। क्लियर हो गया। तो पहले हमने क्या किया, मास लिखा, स्पीड लिखा, मूविंग एट ए स्पीड मतलब ये कौन सी स्पीड है, ये आपकी इनिशियल स्पीड है आपकी। क्या था, is stopped by applying a brake. तो जैसे मैं इसके ऊपर ब्रेक लगाता हूं तो उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या आ जाती है, जीरो आ जाती है। कहते हैं calculate the force applied by the brakes. तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले ना इसकी रिटार्डेशन कैलकुलेट करते हैं, मतलब a is equal to v minus u over t apply करूंगा। देखिए यहां आ जाएगा जीरो माइनस फिफ्टीन, डिवाइडेड बाय जहां तक टाइम की बात है वो यहाँ पे 10 दिया है तो यहाँ पे आपके पास 10 आ जाएगा। तो जब आप इसको देखते हो तो आपका आंसर आएगा माइनस वन पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। तो ये आपकी रिटार्डेशन आ चुकी है।
अब मुझे यहाँ पे बात करनी है फोर्स की, तो फोर्स होता है एम इंटू ए, तो एम आपके पास 480 का है, आप इसको मल्टीप्लाई करते हो माइनस 1.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो देखिए, इस केस में जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाता है माइनस सेवन ट्वेंटी न्यूटन। तो ये है आपका required answer. Is that okay? Minus सिर्फ ये बता रहा है कि ये आपकी एक तरह की रिटार्डिंग फोर्स है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि जरूरी नहीं कि मैं सिर्फ वही एक फॉर्मूला इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि दोनों का मतलब एग्जैक्टली सेम ही होता है, तो आप ये भी अप्लाई कर सकते हो, वो भी अप्लाई कर सकते हो। तो जहां तक बात हम करें इस क्वेश्चन की, तो यहाँ पे कैलकुलेशन एरर है, इस वजह से आपका आंसर जो है, लेकिन जो आपने किया वो बिल्कुल ठीक किया हुआ है, और जो बुक में दिया है वो आपका गलत दिया हुआ है। तो जो उसको ठीक करने के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दी है, तो आप प्लीज वहां पे जरूर देखना। आई होप आपके जो डाउट होगा वो अब क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.